It's not the sun, it's the temperature. वो मतलब पूरे बदन में सनसनी फैल गई थी जब ये डायलॉग सुना था। और ये डायलॉग था one and only Korean series Kingdom season one और सीजन टू का। Kingdom series के अभी तक दो सीजन आ चुके हैं, सॉरी दो धमाकेदार सीजन आ चुके हैं। और Kingdom Ashin Of The North ये बेसिकली एक थर्टींथ एपिसोड है दोनों सीजन के बाद में, या यूं कहें कि इसे हम एक मूवी के तौर पर भी सोच सकते हैं। और इस एपिसोड या जिसे हम मूवी भी कह सकते हैं, इसमें हमें Kingdom सीजन वन और सीजन टू के बहुत पहले लेकर जाया गया है, जहां पर हमें बताया जाता है कि आखिरकार ये ज़ॉम्बीज आए कहां से, कैसे आए, क्यों आए। हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजन सिंह, आप देख रहे हैं FEATFLIX। और दोस्तों ये सीरीज और ढेर सारे मस्ट वॉच मूवीज और सीरीज सिर्फ और सिर्फ नेटफ्लिक्स पर ही अवेलेबल है, मगर अनफॉर्चुनेटली नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एच डी अकाउंट आते हैं आठ सौ रुपये में सिर्फ एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप पा सकते हैं वही सेम नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एच डी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपये में, वो भी पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल्ड वीडियो को देखिए, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए।
Subscribe कीजिए FEATFLIX को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
Kingdom Ashin Of The North ये एक स्पेशल एपिसोड है Kingdom series की, जिसे हम मूवी भी कह सकते हैं क्योंकि ये एपिसोड डेढ़ घंटे की है। इस सिंगल एपिसोड के इवेंट्स हमें लेकर जाते हैं Kingdom के दोनों सीजन्स के इवेंट्स के बहुत पहले, और हमें वो सारी चीजें बताते हैं कि आखिरकार ये ज़ॉम्बीज आए कहां से और इन सब की शुरुआत आखिर हुई कैसे और क्यों। ये सारी चीजें हमें आशिन नाम की कैरेक्टर की नजरों से दिखाई गई हैं, जो कि इस हादसे के सेंटर में है और कुछ इस धमाकेदार एक्शन, सस्पेंस और होश उड़ा देने वाले थ्रिल से एक्सप्लोर करती है ये सीरीज, और ऐसे एंडिंग से खत्म करती है कि मतलब पूछो मत। सिनेमाटोग्राफी तो मतलब बवाल था सीरीज का, जिसका नाम है Kingdom Ashin Of The North. मतलब भैया मैं साउथ कोरियन ज़ॉम्बी मूवी और सीरीज का ना बहुत बड़ा बहुत बड़ा वाला फैन हो चुका हूँ। सॉरी, फैन कहना गलत होगा, एसी हो चुका हूँ।
When my job here is done, after I kill every living thing on Joseon and Jurchen soil, I will join you.
First things first, शायद मैंने या शायद आपने भी ये कभी सोचा नहीं होगा या अपने आप से कभी एक सवाल नहीं पूछा होगा Kingdom के दोनों ही सीजन देखते वक्त कि आखिरकार इन सारे चीज़ों की यानी इन ज़ॉम्बीज़ की शुरुआत हुई कहाँ से। I mean ये बट ऑब्वियस था क्योंकि सीजन वन और सीजन टू इतनी बेहतरीन बनाई थी, इतनी एंगेजिंग थी कि कभी मेरे दिमाग में आया ही नहीं कि भाई ये सब शुरुआत कैसे हुआ। I mean this is how you make a series. आप इतनी अच्छी बेहतरीन और हुक्ड अप सीरीज बनाते हैं कि लोग सिर्फ उसी को देखते हैं और एंजॉय करते हैं और बाकी सारी चीज़ों पर उनका ध्यान नहीं होता। वैसे आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि बहुत लोग मुझसे ये पूछेंगे कि क्या इस एपिसोड को देखने के लिए, इसे समझने के लिए मुझे Kingdom के पहले के दोनों सीजन देखने हैं या नहीं है? तो जवाब है ना। आपको ज़रूरी नहीं है कि Kingdom के सीजन वन और सीजन टू देखने हैं, क्योंकि एक तरीके से स्टैंड अलोन एपिसोड है और इसे बहुत पहले यानी कि Kingdom सीजन वन और सीजन टू के पहले के दौर में लेके जाया गया है हमें और वहां से स्टोरी शुरू होती है। तो अगर आप इसे पहले देखेंगे और Kingdom के दोनों सीजन बाद में देखेंगे तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बट मेरी आपसे ये राय होगी पहले कि आप सबसे पहले Kingdom के दोनों सीजन देखें और उसके बाद में इसे देखें, क्योंकि ट्रस्ट मी इसे बाद में देखेंगे ना तो मज़ा आ जाएगा। वैसे जिनको नहीं पता उनको ये भी बता दूं कि ये एपिसोड और इसके पहले के दोनों सीजन्स भी आ, सिर्फ इसकी ओरिजिनल कोरियन लैंग्वेज और डब्ड English लैंग्वेज में ही अवेलेबल है, हिंदी में इसे डब नहीं किया गया। आई मीन लाइक नेटफ्लिक्स एक से एक बकवास मूवी और सीरीज को भी हिंदी में डब कर देता है, बट इतनी बेहतरीन, आई मीन लाइक इसे इतना अच्छा रेट किया गया है, सब लोग इसे पसंद कर रहे हैं, बट इसे हिंदी में डब नहीं किया। इंडिया में रिलीज किया गया लेकिन हिंदी में डब नहीं किया गया, ये समझ में नहीं आया। बात करते हैं एपिसोड की, तो cinematography oh my god, specially ending का पार्ट मतलब रोंगटे खड़े कर देगा। जिस हिसाब से एक सीन को दूसरे सीन्स के साथ मर्ज किया गया है वो काबिल तारीफ था। सेटअप एक्सेट्रा तो पूछो मत, मतलब आपको लिटरली उसी जमाने में लेकर चला जाता है ये एपिसोड। और सीरीज की सबसे हिला देने वाली बात इसकी सच्चाई, जब रिवील होता है तो क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, तो एक मिनट के लिए मैं खुद सन्न रह गया था। दोस्तों इससे ज़्यादा मैं सीरीज के बारे में कुछ भी बात नहीं करना चाहूंगा, क्योंकि अगर मैं कुछ भी बात करूंगा तो एक तरीके से आपको स्पॉइलर दे दूंगा। मगर इतना जरूर कहूंगा कि ये एपिसोड एक मस्ट वॉच है। अगर आपने ये नहीं देखा है तो जरूर देखिए। अगर आपने Kingdom की सीरीज भी नहीं देखी है ना तो बाकी सारे मूवी और सीरीज साइड में रखी है, पहले इसे कंप्लीट कीजिए। सो फाइनली Kingdom के दोनों ही सीजन को मैंने 8.5, 8.5 रेट किया था, बट इस एपिसोड को मैं रेट करूंगा अ 9 आउट ऑफ 10। तो दोस्तों ये था हमारा रिव्यू नेटफ्लिक्स के special episode Kingdom Ashin of the North का। अगर आपको हमारा ये movie series reviews Netflix, Amazon, Hotstar, YouTube Premium etcetera offers अगर पसंद आते हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Stay home and please stay safe.